गुड मॉर्निंग चिल्ड्रन आज हम पढ़ेंगे कक्षा तीन का पाठ एक, कक्कू। इस पाठ में इस बच्चे का नाम कक्कू है। चलिए हम शुरू करते हैं। क, आधा क क में बड़े ओ की मात्रा कु, कक्कू। नौ में आ की मात्रा ना, मा नाम, ह में आई की मात्रा है, उ, स, क में आ की मात्रा का, उसका। क आधा क क में बड़े ओ की मात्रा कु, कक्कू, पूर्ण विराम। नाम है उसका कक्कू। क आधा क क में बड़े ओ की मात्रा कु, कक्कू। म में आ की मात्रा मा, नौ में ए की मात्रा ने, माने। क में ओ की मात्रा को, य ल, कोयल। ह में ओ की मात्रा हो, त में आ की मात्रा ता, होता। कक्कू माने कोयल होता। ल में ए की मात्रा ले, क में छोटी की मात्रा की, न लेकिन यह यह, त में ओ की मात्रा तो, द में छोटी की मात्रा दी, न भर दिन भर, र में ओ की मात्रा रो, त में आ की मात्रा ता, रोता, लेकिन यह तो दिन भर रोता। ई सौ में बड़ी की मात्रा सी, ल में छोटी की मात्रा ली, ए, इसीलिए ह म हम ई सौ में ए की मात्रा से इसे, चौ में छोटी की मात्रा ची, ल में आ की मात्रा ड़ा, तो में ए की मात्रा ते, चिढ़ाते। इसीलिए हम इसे चिढ़ाते। क ह त में ए की मात्रा ते कहते, ई स क में ओ की मात्रा को इसको, स आधा क क में बड़े ओ की मात्रा को सक्कू, कहते इसको सक्कू। नौ में आ की मात्रा ना, म नाम, ह में ए की मात्रा है, उ सौ क में आ की मात्रा का उसका, क आधा क क में बड़े ओ की मात्रा कु, कक्कू, पूर्ण विराम। नाम है उसका कक्कू। तो बच्चों, इस कविता में जो एक कक्कू है, इस बच्चे का नाम है कक्कू। का मतलब वैसे वैसे तो कोयल होता है, कोयल बहुत मीठा बोलती है तो उसको कक्कू कहते हैं। लेकिन यह दिन भर, ये बच्चा जो है दिन भर रोता रहता है तो इसको सब चिढ़ाते हैं, इसको कहते हैं सक्कू, पर उसका नाम है कक्कू। अब आप लोग अपना पेज पलटेंगे। क में ओ की मात्रा को य ल कोयल, अल्प विराम, म में आ की मात्रा मा, न में ए की मात्रा ने माने, म में छोटी की मात्रा मी, स र में बड़ी की मात्रा री मिश्री, ज में ए की मात्रा जय, स में बड़ी की मात्रा सी जैसी, कोयल माने मिश्री जैसी, म में बड़ी की मात्रा मी, ठ में बड़ी की मात्रा ठी मीठी, ज में छोटी की मात्रा जी, स, क में बड़ी की मात्रा की, जिसकी, ब में ओ की मात्रा बो, ल में बड़ी की मात्रा ली, बोली, मीठी जिसकी बोली, यह यह, त में ओ की मात्रा तो, ज में आ की मात्रा जा, त में आ की मात्रा ता, जाता, भ ड़ क भड़क, अल्प विराम, क र में ओ की मात्रा रो, करो, जब जब, यह तो जाता भड़क करो जब, ई स स में की मात्रा से इससे, तो नौ में छोटी की मात्रा नी क तनिक, ठ में छोटी की मात्रा ठी, ठ में ओ की मात्रा ठो, ल में बड़ी की मात्रा ली, ठिठोली, इससे तनिक ठिठोली, ई स में बड़ी की मात्रा सी, ल में छोटी की मात्रा ली, ए, इसीलिए त में ओ की मात्रा तो, क भ में बड़ी की मात्रा भी, कभी, क भ में छोटी की मात्रा भी, कभी, ह म हम, इसीलिए तो कभी कभी हम क ह त में की मात्रा ते कहते, ई स को इसको, भ आधा क क में बड़े ओ की मात्रा कु, भक्कू, कहते इसको भक्कू, नौ में आ की मात्रा ना, म नाम, ह में ए की मात्रा है, उ स क में आ की मात्रा का उसका, क आधा क क में बड़े ओ की मात्रा कु, कक्कू, पूर्ण विराम, नाम है उसका कक्कू। मिश्री क्या होती है? जो मीठी होती है उसको मिश्री बोलते हैं। भड़क माने होता है गुस्सा आना, तनिक थोड़ा सा, ठिठोली मजाक। कोयल क्या होती है? जिसकी बोली बहुत मीठी होती है मिश्री जैसी, उसको कोयल कहते हैं। जो ये कक्कू होता है, इससे थोड़ा भी मजाक करो तो वो भड़क जाता है, इसलिए इसको क्या बोलते हैं? भक्कू। और नाम है उसका कक्कू, उसका नाम क्या है? कक्कू है। क आधा क, क में बड़े ओ की मात्रा कु, कक्कू, व ह वह, ज में ओ की मात्रा जो, ग में आ की मात्रा गा, न में आ की मात्रा ना, गाना, ग में आ की मात्रा गा, ए गाए, कक्कू व जो गाना गाए, ब में आ की मात्रा बा, त बात, ब में आ की मात्रा बा, त बात, म में ए की मात्रा में, मे में अंक की मात्रा में, ज में ओ की मात्रा जो, च में छोटी ई की मात्रा ची, ड़ चिड़, ज में आ की मात्रा जा, ए जाए, बात बात में जो चिढ़ जाए, र ह त में आ की मात्रा ता, रहता, म में छोटे ओ की मात्रा मुँह मुँह में चंद्र बिंदु हूँ, ह मुँह, ज में ओ की मात्रा जो, स, द में आ की मात्रा दा, सदा, फ में छोटे ओ की मात्रा फू, ल में आ की मात्रा ला, ए फुलाए, रहता मुँह जो सदा फुलाए, ग में आ की मात्रा गा, न में आ की मात्रा ना, गाना, ज में छोटी की मात्रा जी, स, क में ओ की मात्रा को, जिसको, ज, र में आ की मात्रा रा, जरा, न, आ, ए, आए, गाना जिसको जरा न आए, ए, स में ए की मात्रा से, ऐसे, छ, ग, ड़ में आ की मात्रा ड़ा, ल में बड़े ओ की मात्रा लू, झगड़ालू, क में ओ की मात्रा को, अ, ब, अब, स में ए की मात्रा से, ऐसे झगड़ालू को अब से, आधा क, य में ओ की मात्रा यो, यो में अंक की मात्रा यूँ, यूँ, न, क, ह में ए की मात्रा हे, हे में अंक की मात्रा है, कहें, ह म हम, झ, आधा क, क में बड़े ओ की मात्रा कु, झक्कू, क्यों न कहें हम झक्कू, नाम और नाम, ह में ए की मात्रा है, उ स का उसका, क आधा क, क में बड़े ओ की मात्रा कु, कक्कू, पूर्ण विराम, नाम है उसका कक्कू। जो कक्कू ये बच्चा है वो बात बात में चिढ़ जाता है, मतलब गुस्सा हो जाता है, जरा जरा सी बात में वो क्या करता है, मुंह फुला लेता है, यानी कि गुस्सा हो जाता है। वो गाना जिसको जरा ना आए उसको गाना भी नहीं आता है और वो झगड़ा करता रहता है, इसलिए हम उसको कहते हैं झक्कू। झक्कू मतलब जो झगड़ा करता है उसका नाम है कक्कू। इस कविता के लेखक हैं र म में एक ही मात्रा में स रमेश, च च में अंक की मात्रा द पदेन की मात्रा रमेश चंद्र, सौ में आ की मात्रा सा ह सा, रमेश चंद्र साह। तो बच्चों आप इस कविता को पूरा घर में पढ़ेंगे। धन्यवाद।